एक सर्वे के मताबिक लगबग दो तिहाई शादी शुदा महिलाएं इस तरह के उत्पीरन के शिकार होती है रिष्टों के मायजाल में उलजी घरेलु हिंसा की ये कहानी है उत्तर प्रुदेश के एक छोटे शहर हर्दोई की जहां एक परिवार ने मिलकर घर के एक कमरे को जेल में बदलती है वो बहु जो अभी एक महीने पहले ही आँखों में न जाने कितने सपने सजोए दुलहन बनकर इस घर में आई थी तो ये है तुम्हारा और हमारे लल्ला जी का कमरा बैठो दुलन वो कहते हैं न कि अगर कोई घर में अपने मन की बात कहने वाला सुनने वाला हो तो जिन्दिगी बड़े आराम से कट जाती है औरों का तो पता नहीं पर हां तुम अपने मन की बात मुझसे जरूर कह सकती हो है न आज तुम्हें ऐसे सादे बिस्तर पर बिठाते हुए मुझे जरा भी नहीं अच्छा लगा पर अब लल्ला जी को कौन समझाए कहते हैं कि मुझे ये फाल्तू के चोचले बिल्कुल पसद नहीं अब उन्हें कौन समझाए कि शादी ब्या पे साथ सज्जा नहीं होगी तो फिर कब होगी भावी पापा ने बताया हमें आपके बारे में आपके साथ अच्छा नहीं होगा दुल्हन किसमत का लिखा कौन टाल सकता है अब नसीब में जो लिखा के आया है वो तो होना ही है खेर तुम इन सब की चिंता छोड़ो आज तो तुम्हारे सपनों की रहात है उसकी चिंता गरो है ना बड़ी जल्दी में लग रहे हो लाला जी हाँ झाल झाल वह उठ गए लल्ला जी? वो चादर हाँ हाँ, देर सुरी भाबी वो टाइम का पता ही नहीं चला अरे नहीं नवेली दुलहन हो लल्ली आज तो कितनी भी देर करती ना तो कुछ ना कहती तुम्हे भाबी आप जाये इनका समान हम दे दे हाँ, हाँ, अब लल्ला जी का सारा काम तुम्हे ही तो करना है कब कैसे क्या करना है तुम्हे मैं सब कुछ सिखा दूगी तुमसे बड़ी हूँ घर में और अब जब तुम आ गई हो तो मुझे भी तुम आराम करना चाहिए, क्यों? अच्छा, रात को लल्ला जी सोते पही सोय थे क्या? हाँ, भावी, अरे शादी की ठाकान होगी, उतरते उतरते वक्त लगता है और वैसे भी सारे काम लल्ला जी को ही तो करने पड़ते हैं तुम चिंता मत करो, अच्छा सुनो, आज घर में दुलहन का पहला दिन है आंगन में गुसल खाना है, जाके जल्दी से नहा लो और उसके बाद घर में सब के लिए कुछ मीठा बना देना चलो जो अरे लल्ला जी, रुको खुश्रो बेटा, दूदो ना पूतो फलो भाबी, मैं जल्दी ते खीर बना खिलाती हूँ खीर तो मैंने बना दी है, दुलन वो लल्ला को जल्दी निकलना था ना तुम बस एक काम करो, तुम सबको मीठा खिलाने की रसम पूरी कर दो बस अम्मा ने बताया नहीं हमको मीठा पसंद नहीं है हमको शुरू से चकपटे की आदत है दुलन का दिल रखने के लिए अगर एक चम्मा चक लोगे तो कौन सा पहार तूट पड़ेगा लल्ला आप ना किसी का दिल रखने के लिए भी जूट बोलनी सकते मरने के बाद भगवान को मूँ भी दिखाना है क्या कहेंगे वहां कि खूब जूट बोल करा है चलते हैं और हां शाम को जल्दी टाइम से आ जाना नई दुलन की जब तक आवाज नहीं खूलती इनके मन का हाल हम भी आपको बता देते हैं एक बिटा अडोस पोडोस वाले सब तुमारी मूँ दिखाए के लिए आते होंगे जल्दी से तैयार हो जाओ चा और हां अम्मा ब्या शादी की सारी रसमें आज ही खतम कर लीजे ये रोज-रोज महमानों का घर में आना जाना मुझे जरा भी पसंद है अम्मा जी नमस्त्रे चला में भी तो देखो इस चोटी भावी को अरे वाँ अम्मा जी आपकी छोटी बहुत तो बड़ी भावी से भी बहुत सुंदर है और मेंने सुना एक पढ़ी लिखी ही बहुत है ये अच्छे से सम्हालेगी आपके घर परिवार को अंजली का पती रागव तो एक ट्रेवल एजेंट था वो तीर्थ यात्रियों को चार धाम की यात्रा पर भेजा करता था शादी की पहली रात रागव का बिस्तर से उठकर सोफे पर सो जाना ससुराल में पती का पतनी के हाथों परोसी खीर खाने से इंकार करना अपने प्रती रागव का ये उपेक्षा भरा रवया अंजली को समझ नहीं आ रहा था आखिर माजरा क्या था कहीं ये शादी रागव की मर्जी के खिलाफ तो नहीं हुई थी या फिर कहीं शादी में अंजली के घरवालों से कोई गलती तो नहीं हो गई थी अंजली को अपनी ससुराल में अपने किसी भी सवाल का जवाब नहीं मिल रहा है। दूसरी और आसपडोस के लोग उसकी तुलना सकसेना परिवार की बड़ी बहु पूनम के साथ कर रही थी। पूनम जिसका पती उसे दो साल पहले छोड़कर चला गया था। एक तरफ पूनम की जिंदगी का ये सुनापन, दूसरी तरफ राघव का ये विभार। अंजली को ये सब काफी अजीब लग रहा था। आ गये आप, हम आपके लिए चाय लाते हैं। चाय हम लाला जी, आपके ददर से कोन है, किसी का। अच्छा। अच्छा। हमें अपसे कुछ बात करने हैं। हमसे कोई गल्ती हुई है क्या। हमसे कोई गल्ती हुई है क्या। मेरा मत्रब देखो, पुरा हफ्ता खाली निकला है। एरत रात्रियों के लिए एक भी बस रवाना नहीं कारा पाएं। मौसम खराब चल रहा है और हमारा दिमाग भी। इदर से सर फटा जा रहा है। अब तुम हमारा दिमाग और खराब मत कर। दोलिन जा के खाना बना लो, दुलिन। वैसे भी लल्ला ने दुपहर से कुछ भी नहीं खाया है। अब आप मेरी चिन्ता ना किया करें यहां अम्मा और भावी मेरा पूरा ख्याल रखते हैं और दामाद जी वो भी चलो मम्मी, हम रखते हैं हम जल्दी आएंगे मिले अब भी मुझे इनके साथ निकलना है बाद में फोन करती हूं बाई पानी हम तयार हैं, चले कहाँ शादी को दो हफ्ते हो गए है लल्ला जी और आप दुल्हन को कहीं गुमाने भी नहीं ले गए हर रोज घर में बंद समर कर बैठे रहने का क्या मतलब है आज दुल्हन को अपने साथ ले कर जाईए और कहीं गुमा कर लाईए शादी करके आई है, घर के कामों में ही लगी रहती है काम धंदा छोड़कर हमारे पास इन्हें घुमाने का समय नहीं है काम तो आप रोजी करते हो लल्ला जी लेकिन दुल्हन को समय देना भी तो आप ही का फर्ज है न तो ठीक है आप कहती हैं तो इन्हें घुमाने का फर्ज पूरा कर लेते हैं लेकिन कल से कमाने के लिए हमारी जगा इन्हें काम पे फेजिएगा और अगर बिजनस के काम में कुछ गरबड़ी हुई न तो होने दीजी चलिए अरे हमें क्या पता था लल्ला जी कि इतने कामों में व्यस्थ हूँ अगर ऐसा है तो आप दुल्हन को क्या गुमाने ले जाओगे आप रहने दो, अपना काम करो अम्मा अम्मा आप अपने साथ अपनी दुल्हन को भी लेके जाओ नगón घुमाने के लिए बिचारी, हमारे कहने से ही लल्ला जी के साथ जाने को तैयार हुई थी पर पीटा, मैं तो मंदर जा रही हूँ तो क्या हुआ अम्मा जी, बहु को भी अपने साथ लेकर जाओ आपके साथ जाएगी, तो उसका दिल भी लग जाएगा और आसपडोस वालों से मुलाकाद भी हो जाएगी दुलहन, तो मम्मा जी के साथ जाओ और हाँ, घर की और खाने पीने की जिन्ता बिल्कुल मत करना वो सब मैं समाल दोंगी और हाँ, तो मैं समाल जाएगी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो वो को है वह अगां कि ह화 बात है दूलन कुछ परेशान दिखाई data में यहें लग्षा ने कुछ कहा क्या है त paganे वह कराया समझती हो हमको है वह भाबी ही हमने कुछ समझने आ रहे है नंगा हमसे कोई गलती हुए है क्या, वो हमसे फासला बना के चल रहे हैं, कहने को वो हमारे सदे कम्रे में तो रहते हैं, पर हमारा कोई उनके साथ ऐसे संबन नहीं है, भाबी, तुम चिंता क्यों करती हो, नया घर है, नया रिष्टा है, एक दुसरे को जानने समझने में वफ्तों लगता ही है, है, हम लल्ल आराम करो, आजा बेटा, मैंने डॉक्तर को फोन कर दिया है, वो आरही है, ठीक, आजा, अम्मा पर भाभी को अचाहनक हुआ क्या, अरे कुछ नहीं बेटा, मौसम बदल रहा है ना, उससे से तभीत बिगड गए होगी, बेटा, मैंना सुबे कुछ सबजिया लाना भूल ग और कुछ ताजी सबजियां लेया, रासोवी में एक भी सबजी नहीं है, हाँ, यह ले, जल्दी आ ना, बेटा, खाने का समय हो रहा है ना, तु भाभी की जिंदा मत कर, मैं और राकव हैं उसकी देखभाल के लिए, देखी गबरानी की कोई बात नहीं, ऐसे हालत में कभी- बाकी इनके खाने पिने पर ध्यान दीजिये, और और कोई दिक्कत हो, तो मुझे फोन कर दीजिये, चिंता की कोई बात नहीं, अभी इनके डिलियरी में पाँच मैने बाकी है, अने मार्ना, चलते, पूनम का पती याने राघव का बड़ा भाई, दो साल पहले घर छोड़ कर जा चुका था, फिर अचानक पूनम का गरवती होना, चौकाने वारी बात थी, कौन था इस बच्चे का पिता, क्या वाकई पूनम के साथ कोई हादसा हुआ था, या फिर बात कुछ और थी, जिस इसे गए तो दो साल से जादा हो चुके हैं, फिर भावी का माँ बनना, भावी के साथ ऐसा क्या हुआ है, अमा, बहुत तकलीफ में हो, और अपनी तकलीफो किसी को नहीं बताती, इसका मतलब भावी ने इस बारे में किसी से, भावी मुझसे कुछ नहीं चुपाती, मैं उ अन्जरी, इस बारे में उनसे भी बात करने की कोई ज़रूद नहीं कि लेकिन हमें इस बार में पता होना चाहिए, बहुत बड़ा आने पे जो पता चलना है चल जाएगा, भगवान के लिए जो कहा है, उसको समझ लो, इस बारे में बात करके उन्हें किसी गुना का हैसास क लेकर कई सबाल उठ रहे थे, लेकिन अपने इन सबालों का जवाब अंजली को अपने इस नए परिवार से नहीं मिल रहा था, उसके मन में तरह तरह के खयाल आ रहे थे, अंजली के लिए रिष्टों की एहमियत बहुत ज्यादा थी, और उसे अपने माता पिता से मुश्क भावी को यहां लाना था, आप मुझे कह देते, रहने दो, हम कर लेंगे, आरा, आस ना, आस हमारा यकीन कब, बहुत जल सब ठीक हो जाए, हम वादा करते हैं, कि कोई आँच नहीं आने देंगे, ना आप पर, ना इस बच्चे पर, कि बच्चा हमारे प्यार की निशानी है पुनम गर्ववती है, इस बात से तो अंजले चिनते थी, लेकिन जब उसे ये पता चला, कि ये बच्चा किसी और का नहीं, स्वहम उसके पती का है, तो इस बात ने उसे हिला कर रख दिया, अपनी सबात बला यांदो, हमने कोई गुना नहीं किया है, हम प्यार करते हैं, तो मेरी जिन्दगी दाव पे क्यू लगाई, क्यू लाए मुझे इस घर पे दुलन बना कर, क्यू लाए आप दोन अपने प्यार के बीच में मुझे, बोलिए, जवाब दीजिए, जवाब चाहिए, तो सुना, हम तुमें इस घर में इस लिए लेकर आए, ताकि इस घर की घर में ही रह जाए, यह बच्चा हम दोनों का है, और हमने तुमसे इस लिए शादी की, ताकि इस बच्चे को समाज मेरे और तुमारे बच्चे के रूप में देगा, हम नहीं चाहते कि यह समाज हमारे रिष्टे के बारे में तरह तरह की पाते गए, हमारे परिवार पर उ और बेहत खुदार लड़की थी, और उसे अपने परिवार से सच के लिए जीने और लड़ने के सिंस्कार मिले थी, पूरे परिवार ने मिलकर मुझे धोका दिया है, हमें नहीं रहना यहान, हमने कभी नहीं सोचा, कि हमें इस परिवार में सिर्फ नाम के लिए दुलन बन मैं पुली स्टेशन जाओंगी, कोट जाओंगी, चुक नहीं बैठूंगी, समझाने के बावजूद भी, लल्ला जी की बाद उम्हें समझ में नहीं आ रही है, हंगामा करोगी, सब को बताओगी किस अचाही क्या है, लल्ला जी और इनके परिवार को बदनाम कर के हिडम ल अजली के पती रागवन, और उन दोनों के किये की सजा भुगतनी पड़ रही थी, अजली को, हलो, मैं अजली का पापा बोल रहा हूं बेटा, बावजी अभी हम आपके बारे में ही सोच रह थी, बहुत लंबी उमर है आपकी, हम तो तुम्हें रोज याद करते हैं बेटा है ससुराल जाकर मैके को तो बिल्कुल भूली गई है, ऐसी बात कर रहे हैं बावजी, बहला अपने माबाप को भूल सकता है क्या, अजली को लेकर माप से मिलने खुद आएंगे, हाँ, लेकिन जड़ा बात तो कर आओ उसे बेटा, बावजी वो घर पे होती तो अभी आप अजलते चलते हैं, आये नाये, रागा बेटा, बहु के मम्मी पप आए हैं, अजली का है, अपने एक बार अगर फोन कर दिया होता ना, तो मैं अंजली को रोक लेता, वो भावी के साथ बागार गई, बेटा कुछ नहीं, बेटा कुछ नहीं, वो बिल्ली फिर कमरे में अजली ने पुछ तोड़ा होगा, मैं देखता हूं, अचा, मेटा हम चलते हैं, पर चाहे तो ले लेते हैं, आज नहीं, फिल कभी, अगली बार बता के आएंगे, अचाना कंजली ने रगव की बात कैसे मान ली, क्या वो अपने उपर हो रहा है अत्याचार से खबरा उठी क्या वाकई उसने घुटने टेक दिये थे, या फिर अपनी जीत की रा में पहला कदम उठाया था उसने बाभिया, चेहरा के सख पिला लग रहा है आपका, तब्यद तो ठीक है ना? अटाली, तब्यद कुछ ठीक नहीं लग रही है, अजीव सी घबराट महसूस हो रही है, दिल बैठा जा रहा है तुमने दवाया नहीं लियोगी, दवा खालो और आराम करो, सुबह तक सब ठीक हो जाए हम कहीं भागे नहीं जा रहे हैं, लेकिन इस वक्त भाभी को आपकी जुरत है, आप उनके साथ जाएगे चलो अपने हरकतों से बाज नहीं आ सकते ना? अरे एक दिन भी सबर नहीं होता आपसे, आखिर हो तो मर्द ही, अरे ऐसा क्या रहे गया जो मुझसे नहीं मिला हमने उसके सामने तुम से कहा कि हम तुम से प्यार करते हैं, इसके बाद दियात बाद नहीं हम पर और क्या सुन जी? अर्चाशन जी अर। अर्चाशन जी? मर्द है, सबर नहीं होता है, हम अपटी मर्दी के खुद मारिख हैं, किसी के खुलाम नहीं हैं। और वहते भी उबी भी लगती हैं, आधा महीना चार देने का वादा किया हैं। हमारी पुना करने के बाद जिया का तुम्हें आतुरक्षा हो रही है तो तुम्हें दो करना है वो तुमका और जो मुझे करना वो हम करेंगे अब लल्ला जी पे इतना भी हक नहीं रहा हमारा तुम्हारे सिवा हमारा है ही कौन अब है में आए तुम्हारा तुम्हार तो मैंने कुछाए है अब आज के बाद अंजली बनाए है मुझे मालूम है कि तुम क्या कर रही हो लेकिन लेल्ला जी हमारे हैं और हमारे ही रहेंगे तुम इस घर में हमेशा दूसरी औरत बनके ही रहोगी ले बिटा हो गया अरे बहुप क्या हो यह देख तुम बाबी क्या हो आप अपको कुछ नहीं होगा बाबी अम्मा आप पुने फोन कर दे उन्हें जल्दी से क्लेए नी पौच जया हम भी बाबी को लेकि जल्दी से निकल ली रहे हैं आप जल्दी से त्यार जाएए ठीक है अबे बावे इतार को खाना खाया था? नहीं खाना नहीं कहा है डॉक्टर कैसी तब यहत इनकी? इसे चिंता करने की कोई बात नहीं अब नॉर्मल है एसी हालत में यह सब कुछ होता है और आथ दुपेयर को इन्होंने खाना ही नहीं खाया प्लीज इनके खाने पीने का खास क्याल किजिए मैं दवाई लिखके देती है हाँ अम्मा अंचली का है वही तो हमें लाई थी बेटा दिखाई नहीं दे रहे मोका देखके निकल ली और आप चिंता ना करें बागे जाएगी कहा आप इने लेके खार जाईए अम उसे लिए का राते है अरम से अरम से लिए कि अपन बंवा में और हुब आजी आपक दो तिम आले आयो अक्ट आले आयो और अजली गारा है पुब ऑग जी आंजली पहची नहीं तो ये मतलब अंजली अक्ट आने अफली थी अरे माफ कीजीगा बाओ जी, वो दरअसल मैं अंजली को ठीक से फोन पर संझा नहीं पाया, वो क्लिनिक पर भावी का चेक अप करवा कर घरी चली गई हो, भावी की तबियत ख़ाब है, नहीं, वो नॉर्माल लूटिन चेक अप होता न, वो करवाना था, अच्छा बाओ जी कि मैं तल अंजली को पक्का आप से मिलने के लिए कर आता हूँ, अना, मैं चलता हूँ, वो घरपन मेरा इंतसार कर रही हो, अच पहुच के फोन कर ले ना, जी, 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 बजल के लिगाँ हूँ, अजी, जी, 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 जी. कि अपने काम समय में तेरे साथ अपुस घर में इतना कुछ होगा तुन्हें हमको बताया तक नहीं है कैसे पताती उन लोगा ने हमारी बेटी को घर में बंदी बना कर रखा हुआ था आप हमेशा कहते है ना पापा के न्याय सेहने वाला उतना ही दोशी होता है जितना न्याय करने वाला नेरी लड़ा यह भी खतम नहीं हुए पापा पुलिस पे कंप्लेंड करवाँगी उनको सजा दिलवाकर रहूंगी पापा हम तेरे साथ है बिटा जिद्धा मात का जी अंजली यह हमारी पतनी इंस्पेक्टर साहब अमने आप से कहा था ना कि वो यहीं पर मिलेगी हमेशा भाग कर अपने मम्मी पापा के शणन में आ जाती है और यह लोग भी ना हमारा घर बसने से पहले उसे उजाडने पर ही तुलें पर इस्पेक्टर साहब काम्पलेंट क्या है कंपलेंट बताने के लिए अंदर आ सिकता हूं आई ए पिछले दो महिनों में मैंगे जो सहायना इंस्पेक्टर साहब वो कोई मर्द नहीं सहाबाता अरे क्या क्या नहीं बोला है इसने में इसके शक की वज़ा से इसने मेरे और मेरे भावी की पवित रिष्टे तक पो नहीं छोड़ा ये जूट बोल रहा इंस्पेक्टर साब मैं भणा जूट क्यों बोलूँगा इंस्पेक्टर साब मैं तो दिवानों की तरह प्यार करता हूँ अंजली से पर इसलिए अब तक चुपचापता कुछ सहता रहा हूँ मुझे पता था पती हूँ ना इसलिए मेरे कंप्लेंट को गंविर्दास नहीं लेंगे आप लग लेकिन इसने तो अपनी शक की हदी पार कर दियाच मेरे भावी के खाने में ना जाने इसने क्या मिला दिया उत तो सही समय में दवा मिल गए वरना कुछ अनर्थ हो जाता है तो अब क्या चाहते हो इंस्पेक्टर को लेके आये हो क्या इडादा है तुमारा? बाओ जी, हम अंजली से बहुत प्यार करते हैं. और हम चाहते हैं, यह जो बारवाराप अंजली को शेय देते हैं, यह देना बंद करे. ताकि यह अपने परिवार में सब के साथ गुल मिलकर रहना सीखे. हमें अपना परिवार माने, हम पे शक्करना बंद करे. और आज भावी से जाकर माफी माँ देखें, मैंने इनकी कम्प्लेंड लिख लिए, आपकी बेटी अंजली की हरकत की वज़े से इनकी भावी की जिन्दीकी खत्रें में फड़ गई थी, इसके बावजूद इनके मना करने पर मैं कोई कारवाई नहीं कर रहा हूं, लेकिन कर रहा हूं, आएंदा आपकी तरफ से या आपकी बेटी अंजली मेडम की तरफ से इन लोगो को किसी तरह की कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए, पर इनको अगर अगर अजली से इतना ही खत्रा है, तो क्यो रहना चाहते हैं अजली के साथ? प्यार तो अंदा होता ना आप हमारी जिंदगी में दखल नहीं देंगे ना, तो हमारा घर बस जाएगा अंजली, घर चलो, देखो तुम घर चलो, हम तुमारी सारी घलतियों को माफ करते हैं, बस हमारा साथ दो अंजली, हम पर विश्वास करते हैं चीके, हम आपके साथ चलेगे लेकिन इस्पेक्टर साहब, हम आपसे विंती करते हैं, कि आप हमारे साथ चले, आपके सामने ही माफी मांगी जाएगी, ताकि इनको आगे कोई कम्प्लेंट का मौका ना मिले, ठीक है, चलिए, चलिए, चलिए तूने आजो किया, वो लल्ला जी ने तो माफ कर दिया, मगर मैं, मैं कभी माफ नहीं कर सकती, अरे तेरी वज़े से आज इस घर में पुलिस तक आ गई, शरम नहीं आई तुझे, इंस्पेक्टर साब, पिछले दो साथे इनके पती गायब, और ये बात पूरा मोहला जानता है, तो फिर ये चार महीने से प्रेगनन कैसे, ये आज तक आपके साथ थे, हमने भी यही सोचा थे, कि शायद इनके साथ कोई हासा हुआ होगा, लेकिन असलियत कुछ होह रही थी, ये बच्चा मेरे पतीगा है, जिनका समन्द मेरे साथ न इनस्पेक्टर साब, ये साब जूट बोल रही, ये शक कर रही हम पर, तो फिर पूनम के पेट में जो बच्चा पल रहा है, गो किसका है, मेरे पेटे का, राघाव का, हम आज तक चुप रहे हैं, क्योंकि ये हमारे बुडापे के सहारे थे, कहां जाते हम, पर सच तो यही है, कि अत्याचार राघाव पर नहीं, अंजली पर हुए है, अम्मा ये क्या कह रही हो, बस, बहुत हो गया, तुम तोनों के संबंद पर पर परदा पड़ा रहा है, इसलिए हम इस बेचारी को भ्या करके इस घर में ले आए, तुमने इस पे इतने अत्याचार किये, हम अगर लला जी ने हमारे जिंदगी में वो कमी पूरी कर दी, तो क्या गलत किया, बच्चा गिराते तो जान को खत्रा था, इसका अरगी इज़त बनी रहे, इसके लिए हम तुमें इस घर में प्यां कर लेकिया है, ताकि हमारे बच्चे पर कोई उंगली न उठा सके, दुन बच्चे पुतली की तरह इस्तमाल करने का कोई हक नहीं था आपका, आप सब ने जो अत्याचार मेरे साथ किये हैं, आप सब को उसकी सदा में दिलवा कर रहूंगी, भारतिये संस्कृती और सभ्धता, जौतों को अपने पती और उसके परिवार का आदर करने की सीख देती इसलिए कई बार मुश्किल हालात में महिलाए खुद पर होने वाले अन्याय को चिपचाप सहन कर लेती हैं, तो उसके खिलाफ आवाज नहीं उठाती हैं, ये सोचकर कहीं परिवार की इज़त समाज में खराब न हो, लेकिन चुप बैटने से समस्या का हल नहीं निकलता, उल्टे समस्या और बढ़ती है, जरूरत है तो जुल्म के खिलाफ मजबूत आवाज उठाने की, पक्के इरादे के साथ कदम बढ़ाने की, आईपीसी की धरा 498-A के तहत, अगर किसी स्त्री पर उसका पती या पती का कोई भी सगा संबंदी, किसी भी तरह का अचार करता ह तो उसे तीन साल तक की कैद की सजा हो सकती है, और साथी साथ जुर्माना भी भरना पड़ सकता है, राघव, उसकी मा और पूनम को इसी सेक्शन 498-A के तहत सजा सुनाई हो, तो आईए, समाज में फैली इस हिंसा और रिष्टों को यू नीलाम करने वाले लोगों के खिला तो साथधान इंडिया